हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका S K comment S K health में आप लोग को स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे दोस्तों, अगर छोटे बच्चे को सर्दी खांसी और बुखार हो जाए तो क्या करें। अगर वो जीरो से छः माह के बच्चा है तो आप लोग को अगर बच्चे को सर्दी खांसी बुखार हो जाए तो उसमें क्या करना चाहिए। दोस्तों मेरे चैनल S k health को सब्सक्राइब करिए और अंत तक वीडियो देखिए, आपको treatment मिल जाएगा। दोस्तों अगर जीरो से छः छः माह के बच्चे को अगर सर्दी खांसी हो जाए तो दोस्तों आप लोग एक थर्मामीटर लीजिए और उसको उसका टेम्परेचर नाप लीजिए। अगर टेम्परेचर आपको 95 फ़ारेनहाइट हो रहा है, 90 100 या 99 फ़ारेनहाइट हो रहा है तो उसमें आप लोग को अपने किसी भी मेडिकल स्टोर पर जाना है और मेडिकल स्टोर से आप लोग को तीन मेडिसिन लेना और उन तीन मेडिसिन को दोस्तों आप लोग को देना, वो हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। दोस्तों मैं ऐसा ही treatment करता हूँ अपने क्लिनिक पर। दोस्तों मैं बहुत से बच्चे को ठीक किया हूँ इन तीनों मेडिसिन से। बहुत अधिक बहुत अच्छी मेडिसिन है दोस्तों, आप लोग प्रयोग कीजिए, आप लोग का भी रिजल्ट हंड्रेड परसेंट देगा। दोस्तों अब आप डॉक्टर के पास नहीं जा सकते, अपने से भी इलाज कर सकते हैं। दोस्तों ये calpol drop है जिसमें पैरासीटामोल रहता है। दोस्तों ये बहुत अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों ये बुखार को एकदम से आपको बच्चे को नहीं आने देगा, होगा तो ख़त्म कर देगा। calpol है, ड्रॉप है दोस्तों, ये किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से उपलब्ध हो जाती है। दोस्तों calpol में पैरासीटामोल ड्रॉप पैरासीटामोल होता है। दोस्तों ये आपको दूसरा का मेडिसिन कालबम आता है जो एंटीबायोटिक होता है, जो जो इसमें एमोक्सिसिलिन पोटेशियम होता है। ये बहुत अच्छी मेडिसिन है जो calpol के साथ इसको दीजिएगा तो वो दुगुनी गति से काम करेगा, प्रतिरक्षा तंत्र उसका मजबूत करेगा। दोस्तों ये दूसरा का अगर बच्चे को खांसी है तो आप chericough syrup ले लीजिए और chericough syrup को आपको ले लेना है। इन तीनों मेडिसिन को एक साथ ले लीजिए और इन तीनों मेडिसिन को दोस्तों क्या करना है कि आप लोग को पाँच पाँच बूंद पाँच पाँच बूंद उसको सुबह शाम देना है, आपका बच्चा हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। ये calpol है, ये कालभम है, ये chericough syrup, तीनों को आपको ले लेना है मेडिकल स्टोर से पाँच पाँच बूंद आपको देना। अगर उनको सर्दी खांसी बुखार है तो दोस्तों आप मेरे चैनल S k health को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी कभी मैं वहीं बता दूँ जो मैं प्रयोग किया रहता हूँ। Thank you दोस्तों, मेरे चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब, S k health को सब्सक्राइब करें।